आज हमने एक अलग ही तरीके से बहुत ही कम मेहनत किए एकदम नरम मुलायम दही भल्ले बनाए हैं। बिना हाथ को तकलीफ दिए एकदम नरम Dahi Bhalla बनाने का एक सीक्रेट तरीका आपके साथ शेयर करूंगी। आप देख सकते हैं ये कितना सॉफ्ट बना है। इसमें हमने अपने हाथ का जरा भी इस्तेमाल नहीं किया है। तो चलिए रेसिपी की शुरुआत करते हैं और बनाते हैं Dahi Bhalla. एक कप उड़द की दाल को हमने 3 से 4 बार पानी से धो लिया था और पानी डाल के इसे 4 घंटे तक भिगो के रखा था और दाल बहुत ही अच्छे से भीग गई है। दाल का पानी जो है ये सब स्ट्रेनर में डाल के निकाल लेते हैं। इस तरह से दाल को हमने एक स्ट्रेनर में डाल के पानी सब निकाल लिया है। दाल को हम मिक्सर जार में डाल के एकदम स्मूथ पेस्ट बनाएंगे। इसे हम 2 बैच में पीसेंगे। आधी हमने मिक्सर जार में डाल दिया है। इसे क्रश कर लेते हैं। थोड़ा सा पानी डाल देंगे, ज़्यादा पानी नहीं डालना है। 2 टेबलस्पून जितना पानी हमने डाला है। वापस इसे क्रश करेंगे। दाल को हमें ज़्यादा देर तक पीसना है ताकि इसमें हवा भरे और Vada जो है वो एकदम सॉफ्ट बने। दाल को हमने एकदम अच्छे से पीस लिया है। आप देख सकते हैं एकदम स्मूथ पेस्ट बन गई है। इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। इसी तरह से हम दाल को पीस लेते हैं। इस तरह से ज़्यादा देर तक पीसने से बैटर एकदम फ्लफी बनता है। इसे ढक्कन लगा के आधे घंटे के लिए रेस्ट देंगे। आधा घंटा हो चुका है। एकदम नरम मुलायम Dahi Bhalla बनाने के लिए बैटर को हमें हाथ से कम से कम 8 से 10 मिनट तक फेंटना पड़ता है और इसमें बहुत ही मेहनत लग जाती है और हमारे हाथों की भी अच्छी खासी एक्सरसाइज हो जाती है। तो आज हम बिना मेहनत किए बैटर को किस तरह से फेंटना है ये आपको बताएंगे। बैटर को फेंटने के लिए ये बीट करने का मशीन हमने लिया है, जिसे हम केक का बैटर बनाते हैं या आइसक्रीम को बीट करते हैं, ये वही मशीन है। आपके पास अगर ये नहीं है तो आप इस तरह का बलून बीटर आता है, इसे भी आप फैट केक बना सकते हैं, लेकिन इसमें आपके हाथों की अच्छी खासी एक्सरसाइज हो जाएगी। तो बैटर को हम इसे बीट कर लेते हैं थोड़ा। बैटर को हमने 2 मिनट के लिए बीट कर लिया है और आप देख सकते हैं बैटर कितना फूल गया है। इसे हम चेक कर लेंगे। एक बाउल में हमने पानी लिया है, इसके अंदर थोड़ा बैटर डाल के देख लेंगे।
आप देख सकते हैं बैटर हमने डाला, वो पानी के ऊपर तैर रहा है। इस तरह का बैटर हमें बनाना है। 2 टेबलस्पून किशमिश को हमने 1 घंटे के लिए पानी में भिगो के रखा था, ये पानी निकाल देंगे। किशमिश में से पानी निकाल दिया है। ये 2 टेबलस्पून किशमिश डाल देंगे। 2 टेबलस्पून काजू का पीस, 1 टीस्पून नमक, या नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं। 1 टीस्पून रफली कुटी हुई काली मिर्च पाउडर, 1 टीस्पून हरी मिर्ची की पेस्ट, 1 टेबलस्पून हरा धनिया। इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। बैटर को हमें एक ही डायरेक्शन में चला के इसे मिक्स करना है, नहीं तो बैटर में जो हवा भरी है वो हवा निकल जाएगी और Vada सॉफ्ट नहीं बनेगा। इसके लिए हमें इस तरह से ही इसे मिक्स करना है, या तो फिर आप इस तरह से फेंट के इसे मिक्स कर सकते हैं। एक ही डायरेक्शन में फेंटना है। तेल को हमने गरम करने के लिए रख दिया है। थोड़ा सा बैटर डाल के देख लेते हैं तेल गरम हुआ है कि नहीं। तेल गरम हो गया है। एक बाउल में हमने पानी ले लिया है। पानी वाला हाथ करके बैटर को हम अंदर डालेंगे गरम तेल में। इस तरह से हाथ में लेके बैटर इस तरह से हम अंदर डाल देंगे। तेल में Vada एक साथ में नहीं डालना है, इस तरह से अलग अलग डालना है, नहीं तो एक दूसरे के साथ में चिपक जाएगा। गैस की फ्लेम हमने धीमी रखी है। फ्लेम धीमी रख के ही Vada अंदर डालना है और हर बार पानी वाला हाथ करके ही Vada हम अंदर डालेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पे Vada को फ्राई करेंगे। थोड़ा फ्राई हो जाने के बाद इसे चला लेना है। तेज आंच पे Vada को फ्राई नहीं करना है, नहीं तो Vada ऊपर से लाल हो जाएगा और अंदर से कच्चा रहेगा। तेल अगर ज़्यादा गर्म हो जाए तो इसे धीमी आंच पे ही फ्राई करना है। आप देख सकते हैं कि Vada फूल के कितना बड़ा हो गया है। Vada का लाइट गोल्डन कलर हो गया है, तो इसे हम निकाल लेंगे। एकदम सॉफ्ट और क्रिस्पी Vada बनता है इस तरह से। ये गर्मा गर्म Vada फ्राई किया हुआ भी खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। एक टॉप में हमने सादा पानी ले लिया है, इसी के अंदर हम Vada फ्राई करके डाल देंगे। ये जो फ्राई किया है ये Vada हम पानी के अंदर डाल देंगे। इसी तरह से सारे वड़े फ्राई करके पानी के अंदर डाल देंगे हम। Vada को हमने फ्राई करके पानी के अंदर इस तरह से डाल दिया है। इसे आधे घंटे के लिए पानी के अंदर ही रखेंगे ताकि अच्छे से Vada सॉफ्ट हो जाए। Vada के ऊपर डालने के लिए दही को रेडी कर लेते हैं। 2 कप दही लिया है। दही हमें फ्रेश लेना है, खट्टा नहीं होना चाहिए। इसमें 2 टेबलस्पून पाउडर चीनी डाल देंगे।
चीनी को हमने मिक्सर जार में डाल के क्रश कर लिया था। आधी टीस्पून नमक। चीनी आप अपने टेस्ट के हिसाब से अंदर मिला सकते हैं। इसे अच्छे से फेंट लेंगे। दही को अच्छे से फेंट लेना है। इस तरह से दही को फेंट लेना है। 1 टेबलस्पून चीनी का पाउडर दही में और मिलाएंगे। दही थोड़ा सा हल्का सा मीठा होगा तो अच्छा लगेगा। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। Vada को हमने आधा घंटा पानी में भिगो के रखा था और आप देख सकते हैं Vada बहुत ही अच्छा एकदम सॉफ्ट हो गया है, एकदम स्पॉन्जी Vada बन गया है। इसे हम पानी में से निकाल लेंगे। इस तरह से दबा के पानी निकाल लेंगे। ज़्यादा दबाना नहीं है, नहीं तो Vada टूट जाएगा। पानी में से हमने Vada को इस तरह से निकाल लिया है। अभी इसके ऊपर हम दही डालेंगे। Vada के ऊपर हमने दही डाल दिया है। दही हमें जितना चाहिए उतना हम डाल सकते हैं। इसके ऊपर हम खजूर इमली की चटनी डाल सकते हैं, ग्रीन चटनी, हरा धनिया और पुदीने की चटनी हम इसके ऊपर डाल सकते हैं। पर अभी हम इसके ऊपर चटनी नहीं डाल रहे हैं क्योंकि चटनी वाला हमें पसंद नहीं है। इसके लिए हम इसके ऊपर ये भुना हुआ जीरा पाउडर डालेंगे। जीरा को पहले भून लेना है, फिर इसे क्रश करके इसका पाउडर बना लेना है। ये भुना हुआ जीरा का पाउडर है। कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर है, इसे ऊपर डालेंगे। इस तरह से स्प्रिंकल करेंगे ऊपर। काला नमक लिया है, ये ऊपर स्प्रिंकल करेंगे। ब्लैक सॉल्ट, इसे हमें ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा ही ऊपर डालेंगे, 2 चुटकी जितना। थोड़ा सा हरा धनिया ऊपर डाल देंगे। बहुत ही कम मेहनत में दही भल्ले रेडी हो गए। Dahi Bhalla बनाने का मेरा ये तरीका आपको कैसा लगा ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताएं। रेसिपी आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगले और एक नए वीडियो के साथ में।